धोनी को आया मैदान पर गुस्सा जिसे देख क्षेतर रक्षक से लेकर गेंदबास तक हुए हैरान। मैदान पर हमेशा शान्त रहने वाले धोनी को क्यों आया गुस्सा। क्या करियर के आखरी पड़ाओं में मिस्टर कूल के नाम से मशुर धोनी हो गए है होट। बताएंगे आपको क्या हुआ ऐसा मैदान पर जिससे धोनी को आया गुस्सा। जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। दोस्तों आज सवाईमान सिंग स्टेडियम जैपूर में IPL की दो दिगज टीमों के बीच मुकाबला हो रहा था। जहां एक तरफ जर्ने की टीम थी वहीं दूसरी तरफ राजस्तान जिनका ये होम ग्राउंड भी है। मुकाबला बोड़े शान्ती से चल रहा था। इसे बीच मैदान पर कुछ ऐसा हुआ जिससे धोनी बहुत जादा गुस्से में दिखे। उन्हें इस रूप में देख मैदान पर मौजूद साथी खिलाडी बिलकुल डर गए थे। आपको बता दें इनिंग्स के बीच में फिल्डर्स के खराब फिल्डिंग से परिशान होकर धोनी ने बीच मैदान में ही शेवम दूबे की च्रम कर क्लास लगा दी। आपको बता दें कि हुआ कुछ यूँ था कि हेटमार नैने बल्लेबास मैदान पर आय थे और कुछ अच्छे शौट खिल रहे थे। इसे बेच उन्होंने गेंद को टहलाते हुए सिंगल छोडाने की कोशिश की और इसे शेवम दूबे से मिस फिल्ड हो गया और बल्लेबास को दो रन मिल गये। प्राइकर एंड पर बल्लेबास को रन आउट करने के इरादे से बॉल फेगा जिसको पतिराना ने बीच में ही पकल दिया और बल्लेबास रन आउट होने से बच गया जिसके बाद एक बार फिर धोनी का रौद्र रूप देखने को मिला और इस बार इसके शिकार हुए थे गेंदबास पतिराना धोनी ने उनके तरफ देखते हुए चुलाया और ये बताने की कोशिश की कि ये गेंद मैंने रन आउट करने के लिए फेका था आपने बीच में क्यों पकड़ा जिसके बाद कुछ ऐसे पलाए थे जहां मैदान पर एकदम शांत दिखने वाले धोनी आज मैदान पर काफी गुस्से में दिखे थे जिससे कि उनकी टीम मेंबर के साथ साथ मैदान पर खिल रहे खिलारियों को भी जटका लगा सभी मिस फिल्डों का ही नतीज़ा था कि राजस्तान आज दोसों के उपर स्कोर खड़ा करने में सफलता पाई और इस सजीत को हासिल करने के लिए चरनई को मशक्कत करना पड़ा ये बात धोनी के बीच मैदान में समझ चुके थे इसलिए वो लगातार फिल्डिंग पर ग लगता है धोनी का गुस्ता करना सही था या गलत हमें अपने जवाद कोमेंट में जरूर बताईए